A Mad Tea Party. Alice in Wonderland एक प्रसिद्ध उपन्यास है जिसे लुईस कैरोल ने लिखा है। यह हमें Alice नाम की एक छोटी सी लड़की के कारनामों के बारे में बताता है जो एक खरगोश के बिल में गिर जाती है और स्वयं को एक ऐसी दुनिया में पाती है जहां मज़ेदार लोग अनोखे जीवों के साथ मिलजुल कर रहते हैं। वहीं पर उनमें से तीन लोग, March Hare, Mad Hatter और Dormouse, Alice को एक चाय की पार्टी पर मिलते हैं। एक घर के सामने एक बड़े से पेड़ के नीचे एक टेबल रखी हुई थी और March Hare और हैटर उस पर बैठकर चाय पी रहे थे। उन दोनों के बीच में Dormouse बैठा हुआ था जो सो रहा था। March Hare और Mad Hatter दोनों Dormouse का उपयोग तकिए की तरह कर रहे थे। वे दोनों अपनी कोहनी Dormouse के ऊपर टिकाकर उसके सिर के ऊपर से एक दूसरे से बात कर रहे थे। Dormouse के लिए यह बहुत असुविधाजनक है, Alice ने सोचा। चूंकि वो सो रहा है, मुझे नहीं लगता उसे कोई आपत्ति है। वैसे तो टेबल बहुत बड़ा था, पर फिर भी वो तीनों उसके एक कोने में भीड़ लगाकर बैठे हुए थे।
जगह नहीं है, जगह नहीं है।
जगह नहीं है, जगह नहीं है।
Mad Hatter और March Hare बोले जब उन्होंने Alice को आते हुए देखा। यहाँ तो बहुत सारी जगह है, Alice ने क्रोध से कहा और वह टेबल के एक छोर पर रखी हुई बड़ी सी आर्म चेयर पर बैठ गई।
थोड़ी वाइन पी लो,
March Hare ने उत्साहजनक स्वर में कहा। Alice ने टेबल पर चारों ओर देखा, किंतु उस पर चाय के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं था। पर मुझे तो यहाँ कोई वाइन दिखाई नहीं दे रही है, Alice ने कहा।
क्योंकि यहाँ कोई वाइन है ही नहीं।
March Hare ने कहा। तो फिर आपको उसका प्रस्ताव नहीं देना चाहिए था, यह अच्छी बात नहीं है, Alice ने क्रोधित होकर कहा।
हमारे बिना बुलाए आप यहाँ आकर बैठ गई, ये भी अच्छी बात नहीं है।
March Hare ने कहा। मैं नहीं जानती थी कि यह आपका टेबल है, इस पर तो तीन से अधिक कई और लोग बैठ सकते हैं,
तुम्हें बाल कटवा लेने चाहिए।
Mad Hatter ने कहा, जो बहुत देर से Alice को बड़ी उत्सुकता से घूर रहा था और यह उसके पहले शब्द थे। आपको ये सीखना चाहिए कि किसी पर व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करना चाहिए, Alice ने गंभीरता से कहा। यह बहुत बुरी बात है। यह सुनकर हैटर ने अपनी आंखों को चौड़ा खोल लिया, पर उसके बाद उसने केवल इतना कहा,
बताओ, एक काला कौवा एक लिखने वाली डेस्क के जैसा क्यों है?
चलो अब हम थोड़ा मजा करेंगे, Alice ने सोचा। मुझे खुशी है कि अब इन्होंने पहेलियां पूछना शुरू कर दिया है। मुझे विश्वास है कि मैं इस पहेली को सुलझा सकती हूँ, Alice ने ऊंचे स्वर में कहा।
क्या तुम ये कहना चाहती हो कि तुम इस पहेली का उत्तर ढूंढ सकती हो?
March Hare ने कहा। हाँ, मैं ऐसा ही कहना चाहती हूँ, Alice ने कहा।
तो तुम्हें वो कहना चाहिए जो तुम कहना चाहती हो।
March Hare ने कहा। मैं ऐसा ही करती हूँ, Alice ने जल्दी से कहा। कम से कम जो मैं कहना चाहती हूँ वही मैं कहती हूँ, और जो मैं कहती हूँ वही मैं कहना चाहती हूँ। ये दोनों बातें एक ही हैं, है ना?
ये दोनों बिल्कुल भी एक बात नहीं है।
हैटर ने कहा।
तो क्या तुम्हारे लिए ये दोनों बात भी एक ही है कि जो मैं खाती हूँ उसे देखती हूँ और जिसे देखती हूँ उसे खाती हूँ?
यह सुनकर March Hare बोला।
तो क्या तुम्हारे लिए ये दोनों बातें भी एक ही हैं कि मुझे जो अच्छा लगता है वो मुझे मिलता है और जो मुझे मिलता है वो मुझे अच्छा लगता है?
यह सुनकर Dormouse बोला, जो ऐसा लग रहा था जैसे नींद में बोल रहा है।
तो क्या तुम्हारे लिए ये दोनों बातें भी एक ही है कि जब मैं सोती हूँ तब मैं सांस लेती हूँ और जब मैं सांस लेती हूँ तब मैं सोती हूँ? ये दोनों एक बात तुम्हारे लिए होगी।
हैटर ने कहा और यहाँ पर बातें रुक गई और पार्टी कुछ मिनट के लिए मौन हो गई। उसी समय Alice ने काले कौए और राइटिंग डेस्क के बारे में उतना सोचा जितना वो सोच सकती थी, पर वह पर्याप्त नहीं था।
क्या तुमने पहेली का उत्तर ढूंढ लिया?
हैटर ने फिर Alice की ओर देखते हुए कहा, नहीं, मैं हार मानती हूँ। Alice ने उत्तर दिया। क्या उत्तर है इस पहेली का?
इसका उत्तर तो मुझे भी नहीं पता है।
हैटर ने कहा।
और ना ही मुझे।
March Hare ने कहा। Alice ने एक गहरी सांस ली और कहा, मुझे लगता है कि आपको अपने समय का कुछ अच्छा उपयोग करना चाहिए। बिना उत्तर की पहेलियां पूछकर आपको समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। यह सुनकर हैटर ने कहा,
यदि तुम समय को उतने अच्छे से जानती जितने अच्छे से मैं जानता हूं तो तुम मुझसे उसको बर्बाद करने के विषय में कभी नहीं कहती। ये रहा समय।
मुझे समझ नहीं आ रहा है आप क्या कह रहे हैं, Alice ने कहा।
हाँ, मैं जानता हूं तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है।
हैटर ने अपना सिर हिलाते हुए कहा,
मुझे तो ये भी पता है कि तुमने कभी समय के साथ बात ही नहीं की है।
हाँ, नहीं की है, Alice ने कहा, पर मैं ये अवश्य जानती हूँ कि जब मैं बोरिंग संगीत सीखती हूँ तब मुझे समय को कैसे बिताना है, उसे कैसे हराना है।
यही कारण है कि समय ने तुमसे कभी बात नहीं की है।
हैटर ने कहा।
समय को हारना अच्छा नहीं लगता है। यदि तुम समय के साथ अच्छा व्यवहार करोगी तो समय वही करेगा जो तुम घड़ी के साथ करना चाहोगी। जैसे कि मान लो अभी सवेरे के नौ बजे है, तुम्हारी संगीत की क्लासेस का समय हो गया है। तुम्हें केवल समय को एक छोटा सा संकेत देना होगा और झटपट घड़ी में डेढ़ बज जाएंगे, जो कि रात के खाने का समय है।
काश ये रात के खाने का समय होता।
March Hare ने अपने आप से धीमे स्वर में कहा, अरे ये तो बहुत जल्दी हो जाएगा। Alice ने सोचते हुए कहा, यदि इतनी जल्दी रात के खाने का समय हो जाएगा तो मुझे तो खाने के लिए भूख ही नहीं होगी।
हाँ, इतनी जल्दी तो तुम्हें भूख नहीं लगेगी, पर तुम जब तक चाहो तब तक घड़ी में डेढ़ बजता रहेगा।
हैटर ने कहा।
समय डेढ़ से आगे बढ़ेगा ही नहीं।
Alice के दिमाग में एक विचार आया। Alice ने पूछा, क्या यही कारण है कि यहाँ पर इतनी सारी चाय की चीजें रखी हुई है?
हाँ, सही समझी, यही कारण है।
हैटर ने झटपट कहा।
यहाँ पर हमेशा चाय का समय ही होता है। हम चाय की पार्टी के अतिरिक्त यहाँ दिन भर और कोई काम नहीं करते हैं।
यह सुनकर Alice ने कहा, तो क्या आप यहाँ पर बार बार एक के बाद एक टेबल की हर एक कुर्सी पर बैठकर चाय ही पीते रहते हो?
हाँ, बिल्कुल।
हैटर ने कहा।
जैसे ही एक कुर्सी पर चाय खत्म होती है, हम दूसरी कुर्सी पर जाकर बैठ जाते हैं और चाय पीते हैं।
यह सुनकर Alice ने पूछा, पर तब क्या होता है जब आप पहली कुर्सी पर वापस आ जाते हो?
चलो अब हम कुछ और बात करते हैं।
March Hare ने उबासी लेते हुए बात काटते हुए कहा,
मैं बहुत बोर हो रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये नन्ही बच्ची हमें एक कहानी सुनाए।
मुझे क्षमा कीजिए, पर मुझे कोई कहानी नहीं आती है, Alice ने प्रस्ताव को ठुकराते हुए कहा।
तो फिर Dormouse हमें एक कहानी सुनाएगा।
Dormouse हमें एक कहानी सुनाएगा।
इतना कहकर Mad Hatter और March Hare ने Dormouse के दोनों गालों पर एक साथ पिंच किया। Dormouse ने धीरे धीरे अपनी आंखें खोली और एक बेसुरे मंद स्वर में कहा,
मैं सो नहीं रहा था। तुम लोग जो कुछ भी कह रहे थे मैं सब सुन रहा था।
हेलो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपनी सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much for watching this video.